Hi everyone, welcome to digital GK classes. तो आज जो है हम रेगिस्तानी ओक, मतलब पौधों के जितने भी प्रकार होते हैं ना, सारे प्रकार पढ़ेंगे जो अभी तक CTET ने पूछा हुआ है evs में आपके, ठीक है। और अगर आपको इस क्लास की पीडीएफ चाहिए तो जितने लोग भी वीडियो देख रहे हैं प्लीज सभी लोग लाइक जरूर करना, तभी जाकर आपको टेलीग्राम पे पीडीएफ जरूर मिल जाएगा, ठीक है। तो आज का हम टारगेट रखते हैं 1000 लाइक्स का, तो जितने लोग भी देख रहे हैं प्लीज आप इसको जो है लाइक करें। और ये पूरा पीडीएफ मैं आपको अपने टेलीग्राम चैनल पर भेज दूंगी। आज के पीडीएफ मैंने आप सभी के लिए बहुत ही अच्छे से इमेजेस के माध्यम से बनाया हुआ है, देखिए काफी मेहनत लगी है और जितना भी अभी तक CTET ने पूछा है वो सारा मैंने इसमें नोट किया हुआ है, सो that आपका जो एग्जाम हो उसमें आपका एक भी क्वेश्चन जो है ना छूटे। ओके, तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करके लाइक जरूर करना, क्योंकि ऐसे ही क्लासेस आपको evs का पूरा कंटेंट जो है फ्री में हमारे चैनल से होगा, फ्री में उसका पीडीएफ भी आपको मिलेगा, सब कुछ होगा, बस एक लाइक करना है और कुछ नहीं, ठीक है। चलिए तो चलिए सबसे पहले हम देखते हैं रेगिस्तानी ओक के बारे में, और इसे क्वेश्चन बहुत पूछा है। अगर मैं रेगिस्तानी ओक का इमेज दिखाना चाहूँ तो आप यहाँ पर देख सकते हैं, ये ऐसा कुछ दिखता है, ठीक है। अब इसके बारे में क्या पढ़ना है, क्या पूछता है, वो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि सबसे पहले जो है यहाँ पर इस वाले में देखिए, रेगिस्तानी एक ओक जो है एक पेड़ है जो ऑस्ट्रेलिया में पाया जाता है। सबसे पहला पॉइंट याद रखना है, ये कहाँ पाया जाता है, तो ये पाया जाता है आपके ऑस्ट्रेलिया में, ठीक है। बाकी और देखते हैं, यहाँ पर देखिए इसकी ऊंचाई जो है क्लास, मतलब आपकी जो क्लास होती है कक्षा की दीवार के लगभग होती है, और इसकी पत्तियां जो हैं बहुत ही कम होती हैं। आप इस इमेज में भी देख सकते हैं इसकी ऊंचाई काफ़ी लंबी होती है और इसमें आप पत्ते भी देख सकते हो बहुत ही कम होते हैं, ठीक है। बाकी अगला पॉइंट क्या है कि इस पेड़ की जड़ें जो हैं जमीन में उस लंबाई तक गहरी जाती हैं जब तक पानी तक ना पहुंच जाए या पानी पेड़ के तने में जमा होता रहता है। मतलब ये जो पेड़ है ना, यहाँ पर देखिए इस पेड़ की जो जड़ें होती हैं वो जमीन में उस बहुत ज़्यादा गहरी होती हैं और ये तब तक ना पहुंच जाए जब तक कि जो पानी है वो पेड़ के तने में न-, मतलब ना पहुंच पाए। तो इसलिए इसकी जो ऊंचाई होती है काफ़ी लंबी होती है, कक्षा की जो दीवार के लगभग होती है, इसमें पत्तियां बहुत कम होती हैं। इसी वजह से, अ, इसी वजह से जो है इसके पेड़ के तने में क्या होता है, पानी जमा होता रहता है। तो ये भी पॉइंट्स आपको याद रखना है। चलिए अब ये देख लेते हैं, इस इलाके के लोग जो हैं, यहाँ पर देखिए ये वाला पॉइंट है, इस इलाके के लोग ये बात जानते थे, जब कभी इस इलाके में पानी नहीं होता था तो वहाँ के लोग इसके तने के अंदर पतला पाइप डालकर इस पानी को पीने के लिए निकाल लेते थे। और ये क्वेश्चन पूछा था कि कौन सा ऐसा पेड़ है जिसके तने के अंदर पतला पाइप जो है वो डालकर हम पानी को बाहर निकालते हैं, तो वो है रेगिस्तानी ओक। नेक्स्ट पॉइंट देखिए, इस पेड़ की जड़ें पेड़ की ऊंचाई की लगभग 30 गुना गहराई तक नीचे जमीन के भीतर जाती हैं जब तक जल तक वो ना पहुंच पाए। और ये पूछा था कि कितना गुना गहराई तक, तो 30 गुना। तो ये रेगिस्तानी ओक के बारे में है और इसको आपको याद रखना है, ठीक है, डेजर्ट ओक जिसे हम बोलते हैं।
चलिए अब हमारा है निपेंथिस, जिसे हम बोलते हैं पीचर प्लांट, और ये आप इमेज में भी देख सकते हैं। यहाँ पर ये जो देख आप देख सकते हो ढक्कन पत्ती से ही इसका ये जो है ढक्कनुमा बना होगा। अभी हम इसको पढ़ेंगे तो आप इसके बारे में समझ जाएंगे। तो चलिए देखते हैं पीचर प्लांट, जिसे हम हिंदी में घटपर्णी पौधा भी बोलते हैं। देखिए इसमें लिखा है कि कुछ शिकारी पौधे कुछ ऐसे भी होते हैं जो चूहों, मेढक, कीड़े मकोड़े और छोटे जीवों का शिकार करते हैं। इनमें पीचर प्लांट निपेंथी सबसे ज़्यादा मशहूर है। एक एक पॉइंट जो लिखा है वो बेकार में नहीं लिखा है, क्वेश्चन पूछा हुआ है कि पीचर प्लांट जो है किसका शिकार करते हैं, तो चूहों, मेढक, कीड़े मकोड़े और छोटे जीवों का पीचर प्लांट करता है शिकार, ठीक है। और जैसा कि आप ये देख सकते हैं इस इमेज में ऐसा ही पीचर प्लांट भी होता है। और ये कहाँ पाया जाता है तो वो देख लीजिए। ये जो है ऑस्ट्रेलिया, यहाँ पर देखिए ये ऑस्ट्रेलिया, इंडोनेशिया और भारत के मेघालय राज्य में पाया जाता है। ये क्वेश्चन भी पूछा हुआ है। नेक्स्ट पॉइंट, इसका आकार लंबे घड़े जैसा होता है जिसके ऊपर पत्ती का ढक्कन लगा रहता है। आप इसमें इमेज में देखिए, क्या आपको इसका आकार जो है घड़े जैसा नहीं लग रहा है? और ऊपर देखिए पत्ती नुमा जो है ढक्कन है, ये देखिए, और घड़े जैसा आकार है। तो ये हो गया हमारा पीचर प्लांट, इसकी खास बात ये है, ठीक है। चलिए, तो इसका आकार कैसा होता है? लंबे घड़े जैसा होता है जिसके ऊपर पत्ती का ढक्कन लगा होता है। ये सारा इमेज आपको ऐसे ही मिले, पीडीएफ ऐसे ही मिलेगा इमेज के साथ। तो प्लीज लाइक जरूर करो, अपने दोस्तों के साथ शेयर करो, मेहनत आप सभी के लिए है ये। इस ये जो घड़ा है ना, इससे खास खुशबू निकलती है जिसकी वजह से कीड़े जो है वो खींचे चले आते हैं। पौधों के ऊपर पहुंचते ही कीड़े जो है अंदर फंस जाते हैं और जो ढक वो पत्तीनुमा आपने ढक्कन देखा वो बंद हो जाता है, इसलिए वो बाहर नहीं निकल पाते, ठीक है। हमने अभी आपको बताया कि इसको क्या कहते हैं, इसको घटपर्णी पौधा भी कहा जाता है, निपेंथिस को। और भी दूसरे जो है कीट भक्षी पौधा जिसे हम इंसेक्टिवोरस प्लांट कहते हैं, उसका नाम क्या है? डायोनिया है एंड सेंड्यू है। ये भी आपको नाम याद रखना है। कौन कौन से हैं? डायोनिया एंड सेंड्यू भी क्या है? इंसेक्टिवोरस प्लांट है। तो आपने देखा पीचर प्लांट बहुत आसान है, बस ये याद रखना ये ऑस्ट्रेलिया, इंडोनेशिया और भारत के मेघालय राज्य में पाया जाता है। और इसमें क्या होता है, खुशबू निकलती है, तो वहां से अट्रैक्ट करके इसके अंदर कीड़े जो हैं फंस जाते हैं। चलिए अब ये है क्रोटन प्लांट। आपने देखा होगा क्रोटन प्लांट, इसके बारे में भी सुना होगा, इससे क्वेश्चन बहुत पूछा हुआ है। तो क्या है क्रोटन प्लांट वो देखते हैं। क्रोटोन जिसे हम पौधा बोलते हैं। देखिए क्रोटोन जो पौधा होता है ना, ये जमीन के बारे में उसकी दशा को बता देता है, मतलब सिग्नल देता है। मान लीजिए पौधा लगा हुआ है तो जमीन कैसी है उसके बारे में उसकी दशा को बता देता है, सिग्नल देता है। कैसे देता है वो देख लेते हैं। इस पौधे की जो जड़ होती है वो जमीन में ज्यादा गहरी नहीं होती। मान लीजिए जमीन है तो यहीं तक रहेगा, ज्यादा गहरा नहीं होता है। एंड जब मिट्टी सूखने लगती है तो इस पौधे की पत्तियां भी सूखने लगती हैं। मान लो यहाँ ऊपर की जो मिट्टी है वो सूखने लगी, तो सूखने लगती है तो क्या होता है, ये जो पौधा है, मान लीजिए यहाँ पर कोई पौधा है, तो इसकी पत्तियां भी सूखने लगती हैं और ये झड़ झड़ के नीचे गिरने लगती हैं, जिससे मिट्टी का हमको पता चल जाता है कि मिट्टी क्या है, सूख रही है। तो ये एक तरह से बताने का तरीका है, क्रोटन पौधा से पता चल जाता है कि मिट्टी जो है वो सूख रही है, क्योंकि इसके पत्ते जो है वो सूख के नीचे गिरने लगते हैं। तो ये क्या करता है, एक तरह का सिग्नल देता है। तो ये क्रोटन प्लांट भी आपको याद रखना है, ठीक है। तो ये जमीन का बेसिकली जमीन का दशा बता देता है, क्योंकि ज़्यादा अंदर तो होता नहीं है, तो इससे पता चल जाता है कि मिट्टी जो है गीली है, सूखी है, कैसी है, ठीक है। चलिए अब हम पढ़ते हैं बरगद का पेड़। अब बरगद के पेड़ से भी क्वेश्चन बहुत पूछा हुआ है और आप देखे होंगे बरगद के पेड़ को कि इसकी जो यहाँ पर इसको ये देखिए, ये इतनी लंबी लंबी, अभी मैं आपको बताऊंगी ये क्या है, ये रूट्स हैं क्या है, इसके बारे में बहुत क्वेश्चन पूछा हुआ है बरगद के पेड़ से। देखिए देखिए यहाँ पर लिखा हुआ है कि बरगद का जो पेड़ होता है, इसके पेड़ के आप लटकन यहाँ पे देख सकते हैं। बरगद के पेड़ की लटकन असल में इसकी जड़ें हैं। लोगों को लगता है कि ये इसकी टहनियाँ हैं, बट टहनियाँ नहीं, ये इसका जड़ है। ये जो आपको लटकन दिख रहा है, ये इसकी जड़ें हैं, वो टहनियों से निकलती हैं। ये टहनियों से निकलती हैं और बढ़ते बढ़ते जमीन के अंदर चली जाती हैं, ठीक है। और उसके बाद से जमीन के अंदर चली जाती है। यह मजबूत खंभों की तरह पेड़ को सहारा देती हैं। दूसरे पेड़ों की तरह जमीन के अंदर भी बरगद की जड़ें होती हैं। तो ये जो आपको लंबी लंबी टहनियां दिख रही है, क्या है, ये इसकी जड़ें हैं और ये टहनियों से ही निकलती है और जमीन के अंदर चली जाती है। तो पूछा हुआ था कि ये इसकी टहनियां हैं कि जड़ हैं कि क्या है, तो आपको याद रखना है क्या है, ये इसकी जड़ें हैं, ठीक है। आज हम 20 तरह के प्रकार के पौधे करेंगे, बहुत इंपॉर्टेंट है। खेजड़ी का पेड़ ना आए ऐसा हो नहीं सकता, मोस्ट इंपॉर्टेंट है, CTET का फेमस क्वेश्चन है, आप इमेज भी देख सकते हैं खेजड़ी के पेड़ का, ठीक है। आखिर में इसमें क्या क्या पूछा जाता है वही मैंने नोट किया है। तो चलिए देखते हैं। देखिए सबसे पहले खेजड़ी का जो पेड़ है वो रेगिस्तानी इलाके में पाया जाता है। ये पानी की अधिक मात्रा ना होने पर भी उग जाता है। आप देख सकते हैं ये पूरा रेगिस्तानी इलाका है, पानी की जरूरत नहीं होगी फिर भी उग जाएगा। खेजड़ी के जो पेड़ की छाल होती है ना, यहाँ पे इसके पेड़ की जो छाल होती है उसकी दवा बनाने के भी काम आता है। लोग इस पेड़ की फलियां जो हैं, इस पेड़ पे जो फलियां लगी होती हैं उसको पकाकर खाते हैं। और इसकी लकड़ी, ये जो लकड़ी है ना इसकी, इसमें कीड़ा नहीं लगता है। यहाँ रहने वाले जानवर जो हैं इस पेड़ की पत्तियां भी खाते हैं। ये सारा स्पेशल चीज लिखा हुआ है खेजड़ी के बारे में, याद रखना, पूछा हुआ है। अब ये खेजड़ी गांव है कहाँ पे, तो आपको पता होना चाहिए जो खेजड़ी गांव है वो राजस्थान में जोधपुर के पास है। गांव में खेजड़ी के बहुत से पेड़ होने के कारण इसका नाम खेजड़ी पड़ा, ठीक है। यहाँ के लो, लोगों को बिश्नोई कहा जाता है। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्या कहा जाता है, बिश्नोई। ये पौधों और जानवरों की रक्षा करते हैं। रेगिस्तान के मध्य होने पर भी यह इलाका हरा भरा है, ठीक है। यहाँ जानवर बिना किसी डर के इधर उधर घूमते रहते हैं। तो ये सारे पॉइंट्स आपको खेजड़ी के बारे में याद रखना है। रेगिस्तानी इलाके में पाया जाता है, इसकी छाल से दवा बनाते हैं, फलियां खाते हैं, ठीक है, कीड़ा नहीं लगता, ये सब कुछ पूछा हुआ है। कहाँ पर है, राजस्थान जोधपुर में। और लोगों को क्या कहते हैं, बिश्नोई।
देखिए कम समय में आपको ज़्यादा कराने की कोशिश कर रही हूँ, तो प्लीज़ सपोर्ट कीजिए थोड़ा। अब ये देखिए घास, अब घास से बहुत, आपने घास तो देखा ही होगा, आपके आसपास इतने सारे तो घास लगे ही होते हैं। ये देखिए घास, ठीक है। इस घास के बारे में क्या पूछता है CTET में, वो देख लेते हैं। देखिए क्वेश्चन पूछा था कि जो घास की जड़ें हैं ना वो बहुत मजबूत होती हैं, ठीक है। क्या हो, उसमें कूट बनाने वाले जो प्रश्न होते हैं ना उसमें पूछा था। तो घास की क्या जड़, जो जड़ें होती हैं वो बहुत मजबूत होती हैं। घास का पौधा जितना जमीन के ऊपर होता है, मान लीजिए जमीन है और ये घास लगी हुई है, यहाँ पे देखिए, जितना जमीन के ऊपर होता है उससे कहीं ज्यादा वो गहरा और लंबी घास की जड़ें जमीन के पूरी नीचे फैली होती हैं, ठीक है। जमीन के नीचे काफी जो है वो गहरी होती है और लंबी घास की जड़ें जमीन के नीचे फैली होती हैं, इसीलिए जो इसकी जड़ें होती हैं ना वो बहुत मजबूत होती हैं, ठीक है। तो ये भी आपको घास के बारे में याद रखना है। अब वेलक्रो के बारे में पढ़ेंगे। वेलक्रो आपने देखा होगा, आप आज भी हमारे बैग्स में, बेल्ट में, ये देखिए आपने देख, इसकी इमेज मैं दिखाऊंगी। हम बार बार इसको जैसे चिपकता है तो फिर इसको जब हम ऐसे खींचते हैं तो आवाज़ भी आती है। ये देख रहे होंगे आप, ये हुक्स, हुक्स लगे होते हैं, इसमें ये चिपक भी जाता है। फिर आप ऐसे खींचते हैं, चप्पल्स भी होते हैं, बैग होते हैं, बेल्ट होते हैं, तो अपने आप ये चिपक भी जाता है, निकल भी जाता है। इसको हम बोलते हैं वेलक्रो। अब ये बना कैसे, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, कई बार पूछा हुआ है। सारी चीज़ें यहाँ पर मैं कराऊंगी। देखिए सबसे पहले वेलक्रो के बारे में देखते हैं। यहाँ पर ध्यान, ध्यान से देखो, वेलक्रो की कहानी, यह घटना 1948 की है। एक दिन जॉर्ज मेस्ट्रल, इन्हीं के द्वारा बनाया गया, अपने कुत्ते के साथ सैर से लौटे तो उन्होंने पाया कि उन दोनों पर बीज जो हैं चिपके हुए हैं। हम आज भी गांव वगैरह में जाते होंगे तो जो छोटे-छोटे बीज नहीं होते वो चिपक जाते हैं हमारे कपड़ों पे। तो इन बीजों को अपने कपड़ों पर चिप, चिपका देखकर वे हैरान रह गए। उन्होंने माइक्रोस्कोप निकाला बीजों को बारीकी से देखने के लिए। बीजों में छोटे-छोटे हुक थे, छोटे-छोटे ना ऐसे हुक थे, इनकी मदद से जो बीज है वो कपड़ों के रेसों पर अटक गए थे। ये देखकर मेस्ट्रल को आइडिया आया वेलक्रो बनाने का। उन्होंने ऐसे ही छोटे हुकों से ऐसा पदार्थ बनाया जो चिपक जाता हो। वेलक्रो से बहुत सी चीज़ों को एक साथ चिपकाया जा सकता है, जैसे कि कपड़ा, जूता, बैग, बेल्ट। तो आप समझ गए वेलक्रो। तो वेलक्रो के बारे में पूछता है कि इसे क्या-क्या चीज़ें होती हैं, तो कपड़े, जूते, बैग, जॉर्ज मेस्ट्रल ने बनाया था इसको। ये बीजों से बनते हैं, ठीक है ना। ये क्वेश्चन पूछा था कि किससे बना है, तो बीज से। यहाँ पर आप देख सकते हैं बीज से, ठीक है। वैसे ये मिल जाएगा तो आप ध्यान से देखिएगा एक बार। चलो अब ये यहाँ से है, यहाँ से क्वेश्चन तो हर बार आता है। ये देखिए, अगर आपसे कभी पूछे कि भारत में मिर्च कहाँ से आया है, तो दक्षिण अमेरिका से आया है। कहाँ से? दक्षिण अमेरिका से। टमाटर, आलू और हरी मिर्च कहाँ से आया है, तो ये भी आपका दक्षिण अमेरिका से ही आया है। गोभी और मटर तो ये यूरोप से आया है, ठीक है। भिंडी और कॉफी जो है अफ्रीका से आया है। याद रखना, ये एक एक पॉइंट पूछा हुआ है कि कहाँ से क्या आया है, ठीक है। सोयाबीन कहाँ से आया है, तो चाइना से आया है सोयाबीन। और जब सोयाबीन की फलियां जो हैं पककर सूख जाती हैं तो चिटक कर बिखरने लगती हैं। तो सोयाबीन कहाँ से आया है, चाइना से। तो ये भी आपको ध्यान रखना है।
चलिए अब तुलसी के बारे में पढ़ते हैं। देखिए आपके घरों में, सबके घरों में होते हैं तुलसी का पौधा, इसकी हम पूजा भी करते हैं। तो तुलसी के बारे में क्या चीजें पढ़नी है वो देखिए। जो तुलसी की जो जड़ें होती है ना, ये देखिए, ये जो तुलसी की जड़ें हैं उसमें क्या होता है, नाइट्रोजन जोड़ने वाली बैक्टीरिया की ग्रंथियां नहीं होती। हमें मोस्ट इंपॉर्टेंट, क्या तुलसी में नाइट्रोजन वाली बैक्टीरिया की ग्रंथियां होती हैं? तो जी नहीं, एकदम से रॉन्ग, ये क्वेश्चन पूछा हुआ है। तो नाइट्रोजन जोड़ने वाली बैक्टीरिया की ग्रंथियां नहीं होती हैं, ठीक है। चलो अमरबेल। अब अमरबेल आपने देखा होगा, एक पौधा होता है, ये प्लांट होता है अमरबेल, और ये क्या करता है ना, पूरा छाप लेता है। इसके नीचे कोई भी पेड़ होगा ना, उसके ऊपर पूरा एकदम से उसको कवर कर लेता है। क्यों? क्योंकि ये दूसरों पे डिपेंड होता है, ये अपना भोजन नहीं बना सकता है क्योंकि इसमें क्लोरोफिल नहीं पाया जाता है। अब क्लोरोफिल होगा तभी तो पौधे प्रकाश संश्लेषण की उपस्थिति में अपना भोजन बनाएंगे। अब इसमें क्लोरोफिल ही नहीं है तो ये दूसरे पौधों पर एकदम से ऐसे छिप, पूरा उसको छाप लेता है, फिर वहां से भोजन प्राप्त कर लेता है, मतलब ये आश्रित होता है। तो अमरबेल से क्वेश्चन पूछा था कि अमरबेल कैसा पौधा पौधा है, तो ये एक परजीवी पौधा है जिसे बोलते हैं पैरासिटिक प्लांट, परजीवी पौधा जो दूसरों पे डिपेंड होते हैं। तो ये दूसरों पे डिपेंड होता है, इसमें क्लोरोफिल नहीं होता है, ठीक है। चलो अब सरसों से, सरसों का साग, सरसों का पेड़ आपने देखा ही होगा, और यहाँ पर आपको सरसों के दाने भी दिख रहे होंगे। यहाँ से इसी दाने से ये जो बीज है हम इसको पिसवा कर इसका तेल भी निकालते हैं। तो सरसों से क्वेश्चन पूछा था तो देख लेते हैं। यहाँ पर देखिए, सरसों का जो पौधा होता है, इसमें पत्तियां होती हैं जिन्हें सब्जियों की तरह प्रयोग में हम करते हैं। यस, इसका साग बनाते हैं, और जो इसके बीज होते हैं इसको हम पिसवा कर इसे तेल भी प्राप्त करते हैं। तो ये भी आपको सरसों के बारे में पता होना चाहिए। चलिए देखिए, कम समय में ज़्यादा करने की कोशिश करेंगे ताकि आपका समय बचे, आपका समय बहुत कीमती है। ग्रेगर जॉन मेंडल, इससे इतना क्वेश्चन पूछता है ना, फिर भी लोग गलत कर देते हैं। आज मैं इसका पूरा डाउट्स क्लियर कर दूंगी। सबसे पहले देखो, ग्रेगर मेंडल का जन्म जो है 1822 में ऑस्ट्रेलिया में गरीब किसान परिवार में हुआ। उन्हें पढ़ाई का बहुत शौक था, पर यूनिवर्सिटी की पढ़ाई के लिए पैसे नहीं थे, इसलिए उन्होंने एक मठ में रहकर मंक मुनि बनने का सोचा, पर उन्होंने प्रयोग करना नहीं छोड़ा। सात साल तक मठ के बागीचे में अट्ठाईस हजार पौधों पर बारीकी से कई प्रयोग किए। उन्होंने खुद मेहनत की और ढेरों आंकड़े इकट्ठा किए और एक नई बात खोज निकाली। और वो क्या बात निकाली है तो वो देखते हैं। ये हैं ग्रेगर जॉन मेंडल और इन्होंने क्या-क्या चीज़ें निकाली वो हम देखते हैं। सबसे पहले उन्होंने पाया कि मटर का जो पौधा होता है उसमें कुछ ऐसे गुण होते हैं जो जोड़ियों में आते हैं, मतलब पेयर्स में आते हैं। और ये एक एक पॉइंट पूछा हुआ है, जैसे एक तो बीज का चिकना या फिर खुरदुरा होना, सॉफ्ट, और एक जो रफ होते हैं, पीला या हरा होना, और पौधों के जो तने का एक जो है बहुत लंबा और दूसरा जो है नाटा होना, ठीक है, इनका मिला जुला नहीं होता है, ठीक है, ये पॉइंट आपको ध्यान रखना है। इसके बाद से ऐसे पौधे जिनके बीज खुरदुरे या चिकने होते हैं, उनकी अगली पीढ़ी, मतलब जो बीज भी खुरदुरा होगा, रफ होगा या सॉफ्ट होगा, तो जो उसकी अगली जनरेशन होगी ना, वो पौधों में भी बीज, उस पौधे में भी बीज क्या होगा, या तो खुरदुरा या चिकना ही होगा।
ऐसा नहीं होता कि एक बीज आपको थोड़ा सा चिकना मिलेगा या फिर थोड़ा सा खुरदुरा हो जाएगा, जी नहीं, या तो वो चिकना होगा या खुरदुरा होगा, थोड़ा वाला नहीं होगा। उन्होंने रंग के साथ भी ऐसा ही पाया, ऐसे बीज जो या तो हरे या पीले होते हैं उनकी अगली पीढ़ी के बीज भी या तो हरे होंगे या पीले होंगे। तो ये आपने देखा, इन्होंने ये चीज़ इस पे खोज निकाली कि कलर के में, कलर में भी बताया कि अगर ऐसे बीज जो या तो हरे या पीले होते हैं तो उनकी अगली पीढ़ी के बीज भी या तो हरे होंगे या पीले, याद रखना। अगली पीढ़ी के बीज जो है हरे और पीले रंग के बीजों के मिश्रण से बने नहीं होंगे। मतलब अगली पीढ़ी जो जनरेशन होगी ना, उसके जो बीज, बीज नहीं है यहाँ पे बीज होगा, थोड़ा सा इसको आप सही कर लीजिएगा, देखिए ये हमारा बीज है, ठीक है। तो इन्होंने ये बताया कि जो अगली पीढ़ी है, जनरेशन है, उसके जो बीज होंगे वो हरा या फिर पीले रंग के बीजों के मिश्रण से बने नहीं होंगे। मेंडल ने यह भी बताया कि मटर की अगली पीढ़ी के पौधों में ज्यादा जो है ना वो पीले बीज वाले ही होंगे। इसी तरह उन्होंने बताया कि अगली पीढ़ी में चिकने बीज ज्यादा होंगे। तो ये जो जो चीजें उन्होंने बताया है ना कि या तो नाटा लंबा, थोड़ा खुरदुरा, थोड़ा चिकना नहीं होगा, या तो वो खुरदुरा होगा या चिकना होता है, ठीक है। और उन्होंने कलर में भी बताया कि अगली जो पीढ़ी होगी उसके या तो पीले बीज होंगे या तो पीले बीज होंगे या तो उसकी अगली पीढ़ी में चिकने बीज वाले ज्यादा होंगे, ठीक है। और ये भी बताया उन्होंने कि अगली पीढ़ी के बीज हरे और पीले रंग के बीजों के मिश्रण से, मतलब मिक्सचर से नहीं बताएगा, या तो वो हरा होगा या तो पीला होगा, और ज्यादातर वो पीला ही होगा, उन्होंने बताया, ठीक है। तो ये ग्रेगर जॉन मेंडल से रिलेटेड सारी इंपॉर्टेंट चीजें मैंने आपको बता दी, और ये जो जो इंपॉर्टेंट फैक्ट्स मैंने यहाँ पर लिखा है ना, आपको ये पूरा जो है एक एक ध्यान रखना है, ठीक है। तो ये मैंने आपको बहुत ही अच्छे से पीडीएफ के द्वारा इमेजेस के माध्यम से समझाने की कोशिश की है, और I hope आपको सारी चीज़ें अच्छे से समझ में आई होंगी। पौधों के प्रकार जितने भी CTET ने अभी तक पूछा है सब कुछ मैंने कवर करा लिया है। जाते जाते वन थाउजेंड लाइक्स जरूर करना, सो that मैं आपको पीडीएफ दे पाऊँ, क्योंकि आज मैं चाहती हूँ कि आप लाइक्स जरूर करें, शेयर करें, उसके बाद से आपको पीडीएफ मिलेगा टेलीग्राम पे, ठीक है। तो इतना तो आप कर ही सकते हैं मेरे सपोर्ट में, ताकि मैं आपको ऐसी ही क्लासेस देती रहूँ। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। Thanks for watching.